नमो नारायन मित्रो, मैं राहूलेश्वर, स्वागत करता हूँ आपका भाग्य मन्थन में मित्रो, आज हम बात करेंगे मकर राशिफल 2019 के बारे में जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ग्रहों का गोचर, मानव जीवन और प्रक्रती को सदैफ से प्रभावित करता आया है समय समय पर प्रक्रती और मनुष्य पर पढ़ने वाले प्रभावों पर निरंतर कड़े शोत के पश्चात जियोतिश्विध्या के आधार इस्तम्ब इस्तापित किये गए हैं और यही इस्तम्ब चिरकाल से मनुष्य को जीवन में सफलता दिलाने वा आने वाली समस्याओं से बचाओ के लिए मार्क दर्शन हितु प्रयोग किये जाते हैं जियोतिश्विध्या सदैव से मनुष्य को बुरे कर्मों से दूर कर अच्छे कर्मों की तरफ ले जाती है और मनुष्य को नियम से जीने के भौतिक और अभौतिक लाब वहानी से अवगत करवाती है जियोतिश का उद्देशिय आज भी मानव का आध्यात्मिक वा आत्मिक विकास करना ही है न कि अंदविश्वास में डालना आईए सबसे पहले बात करेंगे उन मुख्य ग्रहों की इस्तितियों के बारे में जिससे 2019 का पूर निचोड निकाला जाए कि मकर राशी के लिए 2019 का पूरा वर्ष कैसे प्रभाव देने वाला साबित होगा मकर राशी की चंद्रकुंडली के हिसाब से आपकी राशी के स्वामी शनिग्रह पूरे वर्ष धनू राशी में ही विराजमान रहेंगे जो की आपकी जन कुडली का द्वादश इस्थान हैं जिसे व्याय भाव भी कहते हैं ब्रहस्पतिग्ह वर्ष आरंब से 5 नवंबर 2019 तक पृष्चिक्राशी में रहेंगे जो की आपकी जन कुडली का एकादश भाव है जिसे लाव इस्थान भी कहते हैं पांच नवंबर के बाद ग्रस्पति ग्रह गोचरवश अपनी स्वराशी धनू में चले जाएंगे जो कि आपकी जन्म कुंडली का द्वादश भाव है जहां आपकी जन्म राशी के स्वामी शनी ग्रह पहले से विद्यमान रहेंगे रहु ग्रह वर्ष आरंब से करकराशी में बने रहेंगे और 7 मार्च 2019 को मिथुन राशी में गोचर करेंगे और वर्ष के अंत तक यहीं बने रहेंगे यह आपकी जन्म कुंडली का छटा इस्थान है जिसे रोग और शत्रू भाव के नाम से भी जाना जाता है केतु ग्रह भी 7 मार्च 2019 को मकर राशी को छोड़ कर धनू राशी में आ जाएंगे और शनी केतु के साथ मिलकर आपके द्वादश भाव में चांडाल योग का निर्मान करेंगे सूर्य ग्रह का अपनी उच राशी मेश में गोचर 14 अपरेल से 15 माई 2019 के बीच होगा और 18 अक्तूबर से 17 नवंबर 2019 के बीच सूर्य ग्रह अपनी नीच राशी में रहेंगे शुक्र ग्रहे 16 अप्रेल से 16 मई 2019 तक अपनी उच्च राशी मीन में रहेंगे जो कि आपके विध्या, बुद्धी और कर्म इस्तान से सम्मद रखते हैं मंगल ग्रहे 22 जून से 9 अगस्त 2019 के बीच अपनी नीच राशी कर्क में गोचर करेंगे जो कि आपके सुभाव और लाब इस्तान के स्वामी हैं बुद्ध ग्रहे 25 वरवरी से 3 मई 2019 तक अपनी नीच राशी मीन में आवा गमन करते रहेंगे और 11 सितंबर से 29 सितंबर तक अपनी स्वराशी और उच्च राशी कन्या में रहेंगे कुल मिलाकर मकर राशी फल बनाने में हम सभी ग्रहों के गोचर फल को ध्यान में रखेंगे लेकिन यहाँ एपिसोड ज्यादा लंबा ना हो इसलिए सभी ग्रहों के गोचर की वरिस्तित रूप से चर्चा नहीं करेंगे आईए अब जियोतिशिय प्रकाश में क्रमबद्ध तरीके से मकर राशी के जीवन के प्रत्यक महत्वून हिस्से पर बात करते हैं आर्थिक इस्तिति आर्थिक द्रिष्टी कोंट से देखा जाए तो नव वर्ष 2019 आपके लिए अच्छे और बुरे दोनों परिणाम लेकर आ रहा है इस समय आपकी चंद्र राशी के अनुसार आपके राशी स्वामी शनी द्वादश इस्तान पर बैठे हैं जिसे व्याय या नुकसान का भाव कहते हैं चंद्र राशी स्वामी के व्याय भाव में जाने से यह तो इस पश्ट है कि और वर्षों की तुलना में इस वर्ष खर्चे अधिक रहेंगे आपकी राशी अनुसार भी देखा जाए तो आपके धन इस्तान के स्वामी का भी व्याय इस्तान पर होना अत्यदिक खर्चों को दर्शा रहा है ब्रहस्पती की इस्तिती इस समय आपके लाविस्तान में रहेगी जो की इस समय आपके सबसे बड़े समर्तक सिद्ध होंगे शनी इस वर्ष खर्चे बढ़ाने की भूमिका में रहेंगे लेकिन दूसरी तरफ ब्रहस्पती ग्रह खर्चों की पूर्टी करने की भूमिका में रहेंगे ब्रहस्पति ग्रहे और मंगल ग्रहे इस वर्ष में जब भी शुबिस्तानों पर जाएंगे आपको बड़े धनलाप के योग बनाएंगे वर्ष 2019 में 14 अप्रेल से 16 मई 2019 तक मंगल और शुक्र ग्रहे के प्रभाव के कारण आपको बड़े लाप्राप्ति के योग बनेंगे इसलिए इस समय सतर्क रहें इस वर्ष किसी पैत्रिक या आपके द्वारा अरजित संपत्ति के बिगने से भी आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत हो सकती है कुल मिलाकर इस समय आर्थिक शेत्र के लिए कोई भी निर्णे बहुत सोच समझ करने तो आपके लिए अच्छा रहेगा व्यवसाय व्यवसाय के दृष्टी कोण से देखा जाए तो नव वर्ष 2019 की शुरुवात मजबूत होने के संकेत मिलते हैं वर्ष के पहले दिन ही आपके कर्मिस्तान के स्वामी शुक्र ग्रह आपके लाविस्तान में ब्रस्पति ग्रह के साथ आ जाएंगे जो की बड़े परिवर्टनों और व्यवसाय विस्तार को दर्शा रहे हैं जन्वरी के बाद इस्तितियां आपके नियंतरन से बाहर जाने का प्रयास करेंगी लेकिन आपकी कड़ी लगन और मेहनत के कारण से सभी चीजें ठीक रहेंगी इस स्वर्ष यदि आप केवल भाग्य भरों से बैटे रहे और कुछ शुब होने की प्रतिक्षा में बैटे रहे तो कुछ खास नहीं होने वाला इस समय अपने रोजमर्रा के कार्यों को पूर्ण करने के लिए आपको निरंतर प्रयासरत रहना चाहिए 16 अप्रेल से 10 मई 2019 तक का समय आपके कार्य शेत्र के लिए बहुत अच्छा साबित होगा और कोई फाइदे मन सौदा आपके हाथ लग सकता है 10 अक्टूबर से 4 नवंबर के बीच कोई भी कार्य बहुत सोच समझकर करें क्यूंकि इस समय आपके कार्य शेत्र के स्वामी शुक्र अपनी नीच राशी कन्या से गोचर करेंगे नौकरी नौकरी करने वालों के लिए भी वर्ष 2019 की शुरुआत अच्छी रहेगी कुछ अच्छी सूचनाएं आपको जनवरी के महीने में सुनने को मिल सकती है आपको लंबे समय से आपके ऑफिस में नजर अंदास किया जा रहा था जो कि कुछ समय के लिए सुधरेगा 16 अप्रेल से 10 मई 2019 तक का समय आपके लिए काफी शुब साबित हो सकता है और इस समय आपकी पदोननती या वेतन बढ़ने की सूचना भी आपको मिल सकती है इस वर्ष ऑफिस के कारियों के चलते आपको छोटी और बड़ी सभी प्रकार की यात्राएं करनी पड़ेंगी 7 मार्च को राहु ग्रहक आपके चटे स्तान पर गोचर करेंगे यह गोचर रोज मर्रा के कारियों में बादा पहुचाने वाला साबित होगा 10 सितंबर से 4 अक्टूबर के बीच किसी इस्तरी सहकर्मी द्वारा आपके उपर किसी प्रकार का जूटा आरोब भी लगाया जा सकता है जिसके लिए आपको पहले से सतर्क रहने की सला दी जाती है कुल मिलाकर 9 वर्ष 2019 आपके लिए अच्छा रहेगा शिक्षा शिक्षा के द्रिष्टी कोंड से देखा जाए तो 9 वर्ष 2019 की शुरुवात बहुत अच्छी रहने वाली है आपकी चंद्र राशी के अनुसार आपके शिक्षा भाव के स्वामी शुक्र ग्रहे हैं जो की वर्ष आरंब से ही अपनी सब्तम द्रिष्टी से शिक्षा भाव को देखकर मजबूती और शुबता दे रहे हैं ब्रहस्पती ग्रह भी 5 नवंबर 2019 तक अपनी अम्रित तुल्य द्रिष्टी से आपके शिक्षा भाव को अपनी शुप्ता से अनुग्रहित कर रहे हैं साथ मार्च को एक मुख्य जोतिशिय घटना घटेगी और राहु ग्रह राशी परिवर्तन कर आपके चटे भाव में आ जाएंगे और केतु ग्रह धनु राशी में चले जाएंगे और आपके राशी स्वामी शनी के साथ मिलकर चांडाल योग का निर्मान करेंगे इस समय आपके जीवन के प्रतेक शेतर पर बहुत गहरा प्रभाव पढ़ेगा जिससे आपकी एकागरता पर नकारात्मक प्रभाव भी पढ़ सकता है इसलिए इस समय आपको ध्यान योग का सहरा लेना चाहिए जिस से आपके उपर इस नाकरात्मक गोचर का अत्यदिक प्रभाव ना पड़े 10 सितंबर से 4 अक्टूबर 2019 तक आपको अपनी मित्र मंडली और विप्रित लिंग्यों से भी थोड़ी दूरी बना कर रखनी चाहिए प्रतियोगी परिक्षाओं की तैयारी में लगे लोगों के लिए वर्ष 2019 मेहनत करने वाला वर्ष है पारिवारिक सुक पारिवारिक दिष्टी कोंड से देखा जाए तो वर्ष की शुरुआत आपके मन मुताबिक नहीं रहने वाली आपकी चंद्र राशी के अनुसार आपके कुटुम भाव के स्वामी भी शनी ग्रह बनते हैं जो की वर्ष की शुरुआत मेहीं सूर्य के साथ धनू राशी में विराजमान है जो की पिता या पिता तुल्य लोगों से वैचारिक मद्भेज जैसी इस्तिती उत्पन कर सकते हैं इस वर्ष के शुरुआती महीनों में पिता के स्वास्ते में भी गिरावट आ सकती है जिसको लेकर आप चिंतित हो सकते हैं साथ मार्च के बाद आपके कुटंब भाव के स्वामी शनी केतु के साथ मिलकर चांडाल योग का निर्मान करेंगे जो की किसी छोटे विवाद वा बड़े पारिवारी कलह का कारण बन सकती है 22 जून से 9 अगस्त 2019 तक के समय परिवार में किसी संपत्ति को लेकर विवाद बढ़ने के योग भी बने रहेंगे इस समय माता वा माता तुल्य इस्त्रियों के स्वास्ति का बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत पड़ेगी कुल मिलाकर साथधान रहें और सभी समस्याओं को शांती और सरलता से निप्टाने की कोशिश करें जीवन साथी वा प्रेम संबंद जीवन साथी वा प्रेम संबंदों के द्रिश्टी कोंड से देखा जाए तो नववर्श 2019 आपके लिए अच्छा रहने वाला है लेकिन 7 मार्च 2019 के बाद जब राहू ग्रह आपके सप्तम भाव से गोचर करते हुए छटे इस्तान पर आ जाएंगे 22 जून से 9 अगस्त 2019 तक का समय छोड़ दिया जाए तो लगभग पूरा वर्ष आपका ध्यान आपके जीवन साथी के उपर रहने वाला है और यह कहीं ना कहीं बहुत अच्छा है पिछले वर्ष राहू के सप्तम गोचर ने कई मुद्दो पर कई बार टकरार कराई होगी जिसके चलते आपका मन खराब रहा होगा इस वर्ष भी 22 जून से 9 अगस्त तक का समय आपके लिए साबधानी बरतने वाला होगा क्योंकि इस समय मंगल ग्रह आपके सप्तम भाव से गोचर करते हुए आपके उपर मंगली प्रभाव बनाते हुए आपके वैवाहिक जीवन को प्रभावित करेंगे प्रेम संबंदों के द्रिष्टी कोंट से देखा जाए तो जन्वरी आपके लिए यादगार रहने वाली है इस समय आपको अपने प्रेमी का भरपूर सहयोग मिलेगा जो लोग अपने प्रेम संबंदों को विवाह के गटबंदन तक ले जाना चाहते हैं उनके लिए यह वर्ष बहुत शुब सिद्ध होगा क्योंकि इस वर्ष ब्रहस्पति ग्रह सब्तम दृष्टी से आपके प्रेम भाव को देखेंगे और नमम दृष्टी से विवाह भाव को देखेंगे जो की विवाह करने के लिए बहुत शुब है स्वास्थ्य स्वास्थ्य के दृष्टी कोंड से देखा जाए तो वर्ष 2019 आपके लिए मिले जुले फल देने वाला है वर्ष 2019 के शुरुवाती महीने ना गिने जाएं तो बाकी का समय छुटपुट शारिरिक और मानसिक तनाओं से संबंदित समझ से आएं आपके साथ चलती रहेंगी इस समय मुख्य रूप से सिर पेट और पैरो से आप परिशान रहेंगे इस समय आपको स्वस्त रहने के लिए ध्यान योग का सहारा ज़रूर लेना चाहिए वर्ष के मध्य में खान पान का बहुत अधिक ध्यान रखने की ज़रूरत है कुल मिलाकर इस वर्ष खान पान सोना उठना नियम से करें अब हम आपको 2019 के लिए कुछ विशेश उपाई बताने जा रहे हैं जो की क्रहों के नकारात्म गोचर से आपको सुरक्षा प्रदान करने के साथ साथ आपको तेजी से सफलता भी दिलाएंगे पहला उपाई आता है मंतर शेत्र से वर्ष 2019 में मकर राशी के उपर बनने वाली सभी समस्याओं को दूर करने के लिए हम आपको एक मंतर बताने जा रहे हैं जिसके नियमित रूप से जाप करने पर आपको चौकाने वाले परिणाम प्राप्त होंगे मंतर जाप के लिए रुद्राक्षी माला का प्रयोग करें मंतर इस प्रकार है ओम नमा शिवाय दूसरा उपाई आता है यंत्र प्रयोग से भोज पत्र पर अश्ट गंदोर अनार की कलम के प्रयोग से केतु ग्रह के 108 अंक यंत्र बनाएं और किसी भी शनिवार के दिन इन्हें बहते पानी में एक-एक करके प्रभाहित करें तीसरा उपाई आता है रुद्राक्ष धारण से वर्ष 2019 में साडे साती के खरा प्रभाव से बचने और सभी ग्रहों के शुब परिणाम प्राप्त करने के लिए साथ और चौदा मुकी नेपाली रुद्राक्ष शुकल पक्षिय सोमवार के दिन धारण करें चाथा उपाई आता है शुब रत्न धारण से वर्ष 2019 में चंद्रलग्न पंचम वा भागिस्तान के रत्नों को अश्ट धातु में कवच रूप में धारण करना आपके लिए बहुत शुब और सफलतादायक सिद्ध होगा कवच बनवाने वा धारण करने से पूर्व अपना जन्म कुंडली विश्लेशन जरूर करवाए पांचवा उपाई आता है वैधिक जाप के शेत्र से वर्ष 2019 में मंगल ग्रह और केतु ग्रह शांती जाप करवाना आपके लिए ठीक रहेगा चटा उपाई आता है तीर्थ यात्रा के शेत्र से मकर राशी वालों के लिए भगवान शिव और शनी देव से सम्मंदित तीर्थ इस्तलों के दर्शन करना सबसे शुप साबित होता है सात्वा उपाय आता है दान शित्र से जैसा की मैं सदैफ से आपको बताता हूँ कि कल्यूग में नवग्रह शांती का सबसे उत्तम उपाय दान करना है इसलिए वर्ष 2019 में भी आप भूकों को भोजन जरुरत मंदों को वस्त्र आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों की शिक्षा प्राप्ती में साहिता नेत्रहीनों असाय और व्रिद्द लोगों की तन्मन धन से साहिता के बावजूद यदि फिर भी कुछ करने का मन करे तो मंगलवार के दिन मसूर की दाल गुड और गिहूं लाल रंग के कपड़े में बांध कर हनुमान मंदिर में दान करे नववर्ष 2019 आपके लिए सभी शेत्रों से शुब रहे और आप अपने परिवार जनों और मित्र जनों के साथ जीवन के सभी सुख वा आनंद प्राप्त करे ऐसा मेरी मा भगवती दुर्गा जी से प्रार्तना है इसी के साथ हम आज के लिए आप से आग्या चाहते हैं आपका जीवन शुब वा मंगल में हो नमो नारायन झाल तुर्धक ैपल